नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको तैली की अंदर जो स्टोक आइटम जो स्टोक मेंटेंड करते हैं उसके बारे में आपको बताएंगे तो आप लोग सभी चैनल को लाइक किजीगा, share कर दिएंगा, subscribe कर दिजीगा, सबसे पहले टैली के अंदर stock group क्या होता है, category क्या होता है, stock unit क्या होता है, stock item क्या होता है, ये चारों हम बढ़ेंगे, तो सबसे पहला जो topic आता है, वह आपका आता है, inventory info, Inventory Info क्या चीज होती है वो हम आपको इस Class में बताईएं आपको Tally में जो Tally में जो हम किसी भी चीज़ का Business करते हैं उस बस्तु का Record बनाते हैं ठीके न Inner या जैसे हम Laser बनाते हैं Party का नाम से Record बनाते हैं वैसे ही Business जिस थीज़ का विजनस करते हैं उस वस्तु का हम record बनाते हैं जैसे एलेक्ट्रोनिक समान का, मोबाइल का, अनाज का, मेडिकल का, साबुन का, गी का, बहान का, इन सभी का हम क्या करेंगे, business के अंदर record बनाते हैं, ठीक है न, जो की इसका record बनाय जाता है, सब इनके अंदर five stage होती है, पांच stage होती है, इसके अंदर, पहली stock group, फिश्टो केटेग्रीज, फिर unit of measure, फिश्टो का आइटम, फिर गुडावन्स, ये चारो, पांचो रेट है, मैं आपको इसे अबर में बताएंगा, ठीक है, पहला ही आता है, आपके सामने stock group आता है, टैली के अंदर stock group में, हम बस्तू का business करते हैं, उसका record बनाय जाता है, जैसे mobile का, business का, अनाज का, medical का, इन सभी का record बनाना है, ठीक है, तो आज हम आपको सबसे पहले stock group बताते हैं, तो टैली हमने खोली है, टैली के अंदर हमें क्या होता है, टैली खोली है, टैली के अंदर हमें create में जाना है, और create में ये prime टैली, अध्याना टैली prime के अंदर आता है, और create में जाने के बाद आपको सबसे पहले stock group के अंदर ज करते हैं इसम्म स्टोब गृप के अंदर करते हैं याद रखना स्टोब गृप की अंदर हमें तो हमें सबसे पहले हम स्टोब गृप में जाना है और उसके अंदर हमें क्या लिएंगे लिख देना है ठीक है उसके बाद में दो नुमर केटेगरी वाली आती है तो केटेगरी का हमारे क्या है केटेगरी का यह है है यहांनि तो अलग लग बागों में डिवाइड हुझता है जैसे ऑस वस्तु को अलग बागों विवक्त कर दिया जाता है जैसे ट्याइड में स्टो केटेगरी चुपी होती है देखने के लिए आपको एय कोटेगरी कौन से कि वो हम देखते हैं सबसे वेले हम कहां जाएंगे स्टोप के टेगरी में जाते हैं स्टोप के करे का दो तो पहला काम किया कि है कि हमने स्टोप बनाया फिर केटेगरी बनाया है अब हमें करना है युनिट अब यूनिट ऑफ मेजर के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा कि यूनिट ऑफ मेजर क्या होती है तो यूनिट ऑफ मेजर जो होती है टैली में यूनिट ऑफ मेजर का प्रियोग जिस बस्तू का बिजनस किया जाता है उस बस्तू का यूनिट से मापा जाता है उसका यूनिट क्या होती है यानि उस बस्तू को हम कैसे बेचेंगे पीस में बेचेंगे बॉक्स में बेचेंगे कार्टून में बेचेंगे गराम में क्वेंटल में लिटर में टीन में और या के अंदर सबसे पहले हम लिखेंगे पीसे किया लिखेंगे पीसेज लिखा रहा है और इसको यहां पे पूरा पैकेट के अंदर पीसेज कर सकते पीस एस ठीक है और दूसरा आपके सामने आएगा वह आएगा बॉक्सेज ठीक है यहां पर बॉक्सेज भी मिल जाएगा आपको अवेलेबल दनों ठीक है तो पहला हमें काम क्या किया था स्टोक ग्रूप तैयर किया था जिस चीज का बिजन्स करने हैं फिर केटेगरी दो अल स्टोक आइटम के बारे में देख लेते हैं में स्टोक आइटम क्या होता है ठीक है स्टोक आइटम क्या होता है टेली में हम अलग-अलग नाम से रिकोर्ड बना सकते हैं और इसमें इसमें हम जो वस्तु बनी होती है उसका रिकोर्ड बनाते हैं इस्टोक आइटम भी लिए सकते हैं तीक है आपको बनाना है आप देखो इसके अंदर एक अपने आइटम लेते हैं यह आपके सामने आइटम आ रहा है सबसे पहले हमने स्टोक ग्रूप के अंदर मेडिकल लिखा एक नमबर काम फिर केटेगरी दो अलग लग बढ़ाओं बढ़ जाती है टैबलेट और सीरफ के अंदर यह सारी रिकोर्ड में और इस अब यह सबसे पहले टैबलेट वाला बनाता हूं इसमें सबसे पहले आता पै सबसे पहले पैरासीटमोल टैन एम जी लिख दिया अगरे टैन एम जी ओके अब यह पूस्ता कि आपका ग्रूप क्या है अंडर मतलब किस चीज़ का बिजनस करें हम मेडिकल का बिजनस कर रहे हैं तो मेडिकल लिखेंगे और यहां पर हम लिखेंगे पीसेज आप दिखो नया केटेगरी यहां पर आपको एप बारत बाना होगे एक अल्टरनेटर यूनिट हो रहाएगी इस उप्शन को भी यस करना को अल्टरनेटर यूनिक फोस्टोक आइटम ठीक है तो अब देखिएगा सबसे पहले पीसेज फिर बोक्स अब यह कहता है बोक्स करना यहां प पीच्छा कितने में 12 रुपीज में अपने सेल करती है इसको ठीक है अब यह कहता है कि पीछे का बैलन्स पड़ा कि हाँ आपने पास सो यूनिट पड़े हैं और रेट जो वह दस रुपए वाली डेट लगेगी इसके अंदर ठीक है तो हजार रुपए आपकी इसकी रेट प्रण्स पास रहें अती है तो छीटिन ठाटी एंजी यह हैं ओके यह दुबबारा से मेडिकल वीयुक्त मेडिकल वाद में टैबलेट और यह पीसे जाएंगे बोक्से जाएंगे एक बोक्स में 12 पीस और इसको मैस करेंगे कित रुप्रसेस क्यार्ट त्वैल ठाटीं होता है जो हमें प्रोफिट होता है उसको हम जो एंतर मांगते हैं ठीक है एंटर करते हो यहां पर हम यूनिट में किते लिखेंगे टू एंडर्ड यूनिट रेट जो हमारी वो थाटीन रुपीज होगी ठीक है ना ओपनिंग बैलेंस आपको यह मैंने आपको टैबलेट के बताईए अब हम सीरप के बताते हैं सीरप के अंदर आपके दो आती है एक तो हिमाल्या के नाम से ठीक है भी माल्या बनाते हैं बेग मेडिकल अचाँ अब हम सीरप करते ना एक बोक्स में लेक एक पीस होता है यह भी आपको याद रखना ठीक है और इसको हम यहस्कर हैं किते रुपे में खरीदा चालिच रुपे में और बेच्चा कितने में पच्चास रुपे के अंदर यह टैन्र रुपीज आपका क्या ह प्रोफिट होता याद रखना है और इसका हमाई पार फिप्टी पीस जो ओपनिंग स्टॉक में बढ़ा है रेट जो आपकी रहेगी वह चालिश रूपर रहेगी ओके यह आपका चालिश रूपर आ जाता है ठीक है और उसके बाद में एक और बना लेते हैं अपने ठीक है न मेड़ी के बाद में वापस सीरफ सीरफ के अंदर है एक बोक्स में एक पीश यह भी आफसी Days बहां को याद रखना sulph beक्ष आपने उस निदास को साथ रूपर में और बेचा हं सब्सक्रिश के बाद में में यहां फेर ओप निंग्स टोका दना है यहां पर हम हैं जंड़ प ठीक है तो दोस्तों मैंने आपको दो दो यानि इस केटेगरी के बारे में बताए आपको टैबलेट के बारे में बताए अगर इसको आपको देखना है कि आपका स्टोक जो बनाया था वो कहां मिलेगा तो वो आपका कहां मिलेगा यहां पे स्टोक समरी में जाना है और आपके के सामने अल्ट के साथ अफ यहां पर आपने ज़ो स्टोक डाला था वो यहां पर आपको मिलता रहे गा अगर आपको प्रिंट करना यह को परिंट करना है तो अपको आपके पास इतना स्टोक अभी प्रजेन टाइम में पड़ा है तो यह जो वीडियो है दोस्तों मैंने जो आपकी स्टोक कैसे मेंटर्री कैसे बनाया जाता है वह हमें बताया है आपको पसंद आया हुगा आगे भी हम नेक्स्ट ऐसा वीडियो बनाते रहेंगे आप लोग चैनल को लाइक कर दीजिएगा सेर कर दीजिएगा और सिस्क्राइब जरूर कर दीजिएगा धन्यवाद